नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Patna में सड़कों पर दिखा बंद का असर, ताड़ी के उत्पादन और बिक्री से जुड़े परिवार का होगा सर्वे। khan sir ने सभी छात्रों से की एक खास अपील। विरोध कर रहे अभ्यर्थियों की शिकायतें सुनने के लिए रेलवे लगाएगी कैंप। Bodh Gaya में गिरा सेना का micro aircraft. अब चले बढ़ते हैं बिहार की शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Patna में सड़कों पर दिखा बंद का असर। आरआरबी NTPC के रिजल्ट से भड़के छात्रों की तरफ से किए गए विरोध प्रदर्शन के बाद जिन भी छात्रों के खिलाफ मामला दर्ज किया गया था, वहीं जिन जिन लोगों को पूरे मामले में नामजद किया गया था उनके खिलाफ दर्ज मामले को स्थगित करने के लिए ही आज बंद का आह्वान किया गया था। हालांकि कल सुशील कुमार मोदी की तरफ से NTPC छात्रों की दो मांगों को मानने के बाद उम्मीद थी कि शायद आज छात्र बंद का आह्वान नहीं करेंगे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। सुबह से ही राजधानी Patna समेत कई जिलों में छात्रों का विरोध प्रदर्शन देखने को मिला। वहीं इस बार तो राजनीतिक पार्टियों ने भी छात्र का साथ दिया है, जिसके परिणाम स्वरूप ही Patna के डाक बंगला चौराहे पर बंद समर्थकों ने सवेरा चौक के पास आगजनी की। इसके साथ ही Patna के नंदलाल छपरा के पास राजद समर्थकों ने बाईपास जाम कर दिया। मोतिहारी शहर के छतौनी चौक स्थित राजमार्ग पर भी आगजनी कर आवागमन ठप कर दिया गया। इसके साथ ही बंद को देखते हुए ही सभी रेलवे स्टेशन पर भारी संख्या में रेलवे पुलिस बल की तैनाती भी कर दी गई थी। Patna समेत 18 जिलों में Cold Day की स्थिति। बिहार में धूप निकलने के साथ ही लोगों को उम्मीद थी कि शायद अब ठंड से निजात मिलेगी, लेकिन ऐसा होने की उम्मीद फिलहाल नहीं दिखाई दे रही है। हालांकि पश्चिमी विक्षोभ का असर खत्म होने से प्रदेश में बारिश की स्थिति तो बनती नहीं दिख रही है, लेकिन मौसम विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार आने वाले दिनों में ऐसी स्थिति बने रहने वाली है। बादल भी छाए रहेंगे और कहीं कहीं पर कोहरा भी देखने को मिल सकता है। मौसम विभाग की माने तो प्रदेश में पछुआ हवा और उत्तर पछुआ हवा का प्रवाह सतह से एक दशमलव पांच किलोमीटर ऊपर तक बना हुआ है। इसकी रफ्तार आठ से दस किलोमीटर प्रति घंटे की है और इधर बुधवार से ठंड और भी बढ़ गई है। ऐसे में मौसम विभाग का कहना है कि प्रदेश में अगले पांच दिनों तक मौसम पूरी तरीके से शुष्क रहेगा। साथ ही ये भी बात कही गई है कि रात के तापमान में दो से छह डिग्री तक की गिरावट दर्ज की जा सकती है। रात के तापमान में गिरावट के कारण ठंड का एहसास होगा। बारह सौ पंचायत इकाइयों में होगी Third round की काउंसलिंग। राज्य भर के करीब बारह सौ पंचायत इकाइयों में करीब बारह हजार पदों के लिए काउंसलिंग की प्रक्रिया आज से शुरू हो चुकी है, जिसके तहत ही छठे चरण के शिक्षक नियोजन के तहत Third round की काउंसलिंग आज पंचायत नियोजन इकाई में हो रही है। इस बाबत शिक्षा विभाग ने स्पष्ट किया है कि जिन नियोजन इकाइयों में किसी वजह से काउंसलिंग नहीं हो पाई है या फिर रद्द हुई है, वहां एक और मौका जल्द ही अभ्यर्थियों को दिया जाएगा। Third round की काउंसलिंग सत्रह जनवरी से अट्ठाईस जनवरी के बीच हो रही है। आज पंचायत नियोजन इकाई में बड़ी संख्या में शिक्षक अभ्यर्थी काउंसलिंग में भाग ले रहे हैं। हालांकि कई जगहों पर bihar bandh की वजह से अभ्यर्थियों को सेंटर तक पहुंचने में परेशानी भी देखने को मिली। ताड़ी के उत्पादन और बिक्री से जुड़े परिवार का होगा सर्वे। बिहार में ताड़ी के उत्पादन और बिक्री में पारंपरिक रूप से जुड़े परिवारों को अब सरकार का साथ मिलने वाला है। मुख्य सचिव बिहार Patna के द्वारा ताड़ी के उत्पादन और बिक्री में पारंपरिक रूप से जुड़े परिवार का सर्वेक्षण कराने का निर्देश दे दिया गया है। इसी को लेकर गुरुवार को समाहरणालय सभा कक्ष में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से ताड़ी का उत्पादन और बिक्री में पारंपरिक रूप से जुड़े परिवारों के सर्वेक्षण से संबंधित उप विकास आयुक्त की अध्यक्षता में बैठक की गई। ये सर्वेक्षण का काम पंद्रह फरवरी तक पूरा किया जाना है। सर्वेक्षण का काम समय पर पूरा कराने के लिए जिला स्तर पर समिति का गठन भी कर दिया गया है। शहरी और ग्रामीण क्षेत्र में सर्वेक्षण कार्य सुनिश्चित करने के लिए प्रत्येक प्रखंड में एक नोडल पदाधिकारी को नामित भी किया गया है, जिनका काम होगा कि सर्वेक्षण दल को आवश्यक प्रशिक्षण, अनुश्रवण और पर्यवेक्षण करते हुए सर्वेक्षण कार्य को समय पर पूरा कराए। इसके साथ ही सर्वेक्षण दल के गठन में जीविका के प्रखंड परियोजना प्रबंधक द्वारा आवश्यक सहयोग प्रदान भी की जाएगी। Bodh Gaya में गिरा सेना का माइक्रो एयरक्राफ्ट। आज सुबह सुबह बिहार के गया जिले के Bodh Gaya प्रखंड के बदगाहा गांव में सेना का एक माइक्रो एयरक्राफ्ट अचानक खेत में गिर गया। जानकारी के अनुसार घटना शुक्रवार सुबह की बताई जा रही है। माइक्रो एयरक्राफ्ट को गिरता देखकर ग्रामीण डर गए। इसी दौरान कई लोग फोन में वीडियो भी बनाने लगे, जिसके बाद ही इसको देखकर कई ग्रामीण दौड़कर भागने लगे। अभी तेज आवाज के साथ माइक्रो एयरक्राफ्ट खेत में जा गिरा। स्थानीय लोगों की माने तो घटना के बाद माइक्रो एयरक्राफ्ट में सवार दोनों पायलट बाहर निकले, दोनों सुरक्षित है। घटना के बाद लोगों ने मौके पर भीड़ जुटा दी थी। इसके बाद पायलट ने ऑफिसर्स ट्रेनिंग एकेडमी को इसकी सूचना दी। सूचना के बाद ओटीए के अधिकारी घटनास्थल पर पहुंचे और हल्के रूप से क्षतिग्रस्त एयरक्राफ्ट को वापस कैंप लाया गया। khan sir ने सभी छात्रों से की खास अपील। बीते दिन बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी की तरफ से साझा की गई वीडियो के बाद से सरकार के द्वारा दो मांगों को मानने की बात उन्होंने कही थी, जिसके बाद से उम्मीद थी कि छात्र अब अपना विरोध प्रदर्शन खत्म कर देंगे और घर वापस लौट जाएंगे, लेकिन सुबह से ही ऐसा देखने को नहीं मिल रहा है। वहीं सोशल मीडिया के चर्चित शिक्षक khan sir ने भी छात्रों से खास अपील की थी, जिसके तहत उन्होंने अपने यूट्यूब चैनल के जरिए छात्रों के नाम संदेश जारी किया। उन्होंने उनसे कहा कि शुक्रवार को किसी आंदोलन और प्रदर्शन में भाग नहीं ले, उनके लिए ये बहुत गलत साबित होगा। इसको लेकर गुरुवार की देर रात khan sir अपने यूट्यूब चैनल के जरिए लोगों के सामने आए। उन्होंने छात्रों से कहा कि वो किसी बहकावे में ना आए और अट्ठाईस जनवरी को किसी तरह की उत्पात को वो ना करे। khan sir ने अपने यूट्यूब चैनल के जरिए छात्रों को ये संदेश दिया था। bihar bandh के दौरान राजद ने किया चक्का जाम। छात्र संगठन और बिहार के विपक्षी दलों द्वारा bihar bandh को लेकर शुक्रवार को Patna के राष्ट्रीय जनता दल कार्यालय के पास राजद कार्यकर्ताओं ने आगजनी करके यातायात को पूरी तरीके से बाधित कर दिया। आरआरबी NTPC रेलवे परीक्षा में अनियमितताओं का विरोध कर रहे छात्रों ने bihar bandh का आह्वान तो किया है, जिसके बाद से ही राजद सहित राज्य के अधिकांश विपक्षी दलों ने समर्थन दिया था। वहीं आज सुबह की बात करें तो राजद नेताओं और कार्यकर्ताओं ने वीरचंद पटेल पथ स्थित राजद कार्यालय के बाहर सड़क पर टायर जलाकर वाहनों की आवाजाही को पूरी तरीके से बाधित कर दिया था। उन्होंने केंद्र सरकार के खिलाफ जोरदार नारेबाजी की। बंद समर्थकों ने हिटलर शाही नहीं चलेगी, मोदी शाही नहीं चलेगी के नारे भी लगाए। राजद नेताओं ने कहा कि रोजगार की मांग कर रहे छात्रों पर लाठीचार्ज, आंसू गैस के गोले छोड़े गए, उनके खिलाफ फर्जी मुकदमा किया गया है। विरोध कर रहे अभ्यर्थियों की शिकायत सुनने के लिए रेलवे लगाएगी कैंप। इन दिनों बिहार में छात्र आरआरबी NTPC के रिजल्ट को लेकर विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, जिसके बाद ही रेलवे ने विरोध में उतरे छात्रों की बात सुनने के लिए विशेष कैंप के आयोजन की बात कही है। इस संबंध में ईसीआर के सोनपुर रेल मंडल की तरफ से एक विज्ञप्ति जारी कर कैंप के स्थान के बारे में जानकारी दी गई। रेलवे की तरफ से यह बताया गया है कि ये कैंप आगामी सोलह फरवरी तक लगा है और आगामी 16 फरवरी तक लगा रहेगा। ये कैंप सोनपुर रेलवे स्टेशन के सांस्कृतिक भवन, मुजफ्फरपुर के सहायक मंडल इंजीनियर कार्यालय और बरौनी के सहायक मंडल इंजीनियर कार्यालय में लगाई गई है। इसके अलावा अभ्यर्थियों की शिकायतों को सुनने के लिए ऑनलाइन दर्ज कराने की व्यवस्था की गई है।
Padma Bhushan Sharda Sinha को पिछले चार महीने से नहीं मिला पेंशन। शारदा सिन्हा आज किसी भी परिचय की मोहताज नहीं है। शारदा सिन्हा अपने गानों के लिए घर घर में पहचानी जाती है। ऐसे में अगर आप सोचेंगे कि उनके पास किसी तरह की कोई परेशानी नहीं होगी तो ये गलत है। कई साल की सेवा के बाद रिटायर होने वाले अधिकारी और कर्मचारी को किस तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ता है, एक बार फिर से ये देखने को मिला है। देश की मशहूर लोक गायिका Padma Bhushan Sharda Sinha को पिछले चार महीने से पेंशन ही नहीं मिला। शारदा सिन्हा ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी से रिटायर हुई है। उन्होंने अपनी एक मित्र की व्यथा भी लिखी है। उन्होंने बताया है कि किस तरह पेंशन नहीं मिलने से परेशान उनकी करीबी दोस्त इस दुनिया से रुखसत हो गई। नए खतियान में raiyat के नाम के साथ दर्ज होगी ये बात। नए खतियान में raiyat के नाम के साथ दर्ज होने वाली चीजों में बदलाव किया गया है, जिसके तहत विशेष भूमि सर्वेक्षण के आधार पर बन रहे खतियान में अब raiyat के नाम के साथ ही डाक का पता भी दर्ज किया जाएगा। नाम के साथ सिर्फ गांव का जिक्र रहता है, पता नहीं रहता, जिसके जरिए पत्राचार किया जा सके। इसकी जानकारी सर्वे निदेशक जय सिंह ने दी है। वो बुधवार को गोवा के राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के अधिकारियों के साथ अनुभव साझा कर रहे थे। जमीनी बातें श्रृंखला के तहत दोनों राज्यों के अधिकारियों की बुधवार को वर्चुअल बैठक हुई। उन्होंने कहा कि खतियान को डिजिटल फॉर्मेट में डाला जाएगा। ये raiyat के मोबाइल से भी जुड़ा रहेगा ताकि कोई मैसेज तुरंत जा सके। गोवा के राजस्व सचिव संजय कुमार का कहना है कि नोटिस तामिला की सही व्यवस्था होनी चाहिए। Pappu Yadav ने khan sir के नए वीडियो पर उठाए सवाल। जन अधिकार पार्टी के मुखिया Pappu Yadav ने khan sir के नए वीडियो पर ही सवाल उठा दिए, क्योंकि लगातार ऐसी खबरें आ रही थी कि जब से आरआरबी NTPC के रिजल्ट को लेकर छात्रों के विरोध प्रदर्शन शुरू हुए हैं, तब से khan sir का नाम भी इसमें सामने आया है, तब से वो अंडरग्राउंड हो गए हैं। वहीं ऐसे बयानों के सामने आने के बाद Pappu Yadav ने सीधा सवाल पूछा है, जिसके तहत उन्होंने बीते दिन अपना ट्वीट जारी करते हुए कहा कि आप लोगों को यह एहसास करा देना है कि हम लोग बढ़ने वाले हैं, लड़ने वाले हैं, मारने वाले नहीं है। पूरी दुनिया कल आपको वॉच करेगी और आपकी भूमिका पूरी दुनिया देख रही है। इसके अलावा khan sir पर भी Pappu Yadav ने कहा कि khan sir डरकर स्टेट छोड़ चुके हैं और किसके डर से ये वीडियो जारी कर रहे हैं वो जरा जरूर बताएं। आप कब से बन गए मुस्लिम समाज के नेता? भाजपा के राष्ट्रीय प्रवक्ता और बिहार के उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसैन ने बीते दिन भारत के पूर्व उपराष्ट्रपति हामिद अंसारी के बयान के बाद अपना बयान जारी किया है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि पूर्व उपराष्ट्रपति हामिद अंसारी से पूरा देश पूछता है कि जिस देश ने इनका इतना सम्मान किया, नंबर दो की कुर्सी दी, आपके जहन में भारत के लिए ऐसा क्यों है, ये भारत जानना चाहता है। हुसैन ने भाजपा दफ्तर के में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर आरोप लगाया कि भारत के पूर्व उपराष्ट्रपति हामिद अंसारी की कई ऐसी विवादित चीजें हैं जिसके लिए उन्हें देश ने कभी क्षमा नहीं करने वाली है और आज भी वो जिस तरह की बयानबाजी कर रहे हैं वो पूरी तरीके से दुर्भाग्यपूर्ण है। पर्यावरण विभाग के रेंज ऑफिसर के Patna और नवादा ठिकानों पर निगरानी की छापेमारी। विशेष निगरानी की इकाई ने छापेमारी की कवायद एक बार फिर से बिहार में शुरू कर दी है। भ्रष्ट अधिकारियों पर नकेल कसने के लिए इसकी शुरुआत हो गई है। खबर के अनुसार शुक्रवार की सुबह वन विभाग के अधिकारी के यहां पर रेड की गई और अधिकारी के Patna और नवादा आवास पर निगरानी की टीम ने छापेमारी की। अब तक मिली जानकारी के अनुसार वन विभाग के रेंज अधिकारी अखिलेश प्रसाद ने मंगर बिघा मोहल्ला स्थित किराए के मकान में टीम तलाशी ले रही थी।
अखिलेश प्रसाद पिछले सात साल से नवादा में पोस्टेड है और वो नालंदा के रहने वाले हैं। खबर लिखे जाने तक Patna में भी रेंज अधिकारी के आवास पर तलाशी चल रही है। विशेष सतर्कता न्यायाधीश Patna की तलाशी वारंट के आदेश में ये कार्रवाई चल रही है। बताया जाता है कि छापेमारी के दौरान कैश और ज्वेलरी बरामद की गई है। कोरोना के नए मामलों में बारह प्रतिशत की कमी। कोरोना के मामलों में देश भर में उतार चढ़ाव देखने को मिल रहा है। देश में पिछले चौबीस घंटे में कोरोना वायरस के दो लाख इक्यावन हजार दो सौ नौ मामले सामने आए हैं और छह सौ सत्ताईस लोगों की जान चली गई है। देश में दैनिक पॉजिटिविटी रेट अब घटकर पंद्रह दशमलव आठ आठ फीसदी रह गई है। बड़ी बात यह है कि देश में आज कल से बारह फीसदी मामले कम आए हैं। इसके साथ ही कोविड नाइन्टीन की मौजूदा स्थिति जो है वो अभी उसमें उतार चढ़ाव देखने को मिल रहा है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से जारी किए गए आंकड़ों के मुताबिक देश में अब एक्टिव मामलों की संख्या घटकर इक्कीस लाख पांच हजार छह सौ ग्यारह हो गई है। नीलामी से पहले चुने जाने पर हार्दिक ने भरी हुंकार। खराब दौर से गुजर रहे भारतीय टीम के स्टार ऑलराउंडर हार्दिक पांड्या पर आईपीएल की नई फ्रेंचाइजी अहमदाबाद ने भरोसा कर मोटी रकम देकर अपनी टीम में शामिल कर लिया है। आईपीएल 2022 में दो नई टीमों की एंट्री हुई है। ये दो टीमें हैं लखनऊ और अहमदाबाद। लखनऊ ने तीन खिलाड़ी केएल राहुल, ऑस्ट्रेलिया के मार्कस स्टोइनिस और युवा भारतीय स्पिनर रवि बिश्नोई को अपने साथ जोड़ा तो अहमदाबाद फ्रेंचाइजी ने हार्दिक पांड्या, शुभमन गिल और अफगानिस्तान के दिग्गज स्पिनर राशिद खान को अपनी टीम में शामिल कर लिया है। खबर यह है कि हार्दिक की अहमदाबाद टीम का नेतृत्व करेंगे और अपने सबसे खराब दौर से गुजर रहे ऑलराउंडर हार्दिक पांड्या ने वापसी की हुंकार भरी है और अपनी टीम से अच्छे प्रदर्शन का वादा किया है। साथ ही उन्होंने टीम इंडिया के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी को भी इस दौरान याद किया। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है बबीता यादव, चंदन कुमार, संतोष कुमार, जेके मैथ्स गुरु, गौतम कुमार, जीनत परवीन, रुपेश कुमार, अमृता प्रीतम, the art, Vikas Tiwari, Rajiv Kumar, Priya Yadav, Ravi Ram. आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार सरकार की तरफ से रियायत दिए जाने के बावजूद छात्रों की तरफ से बुलाया गया bihar bandh का फैसला सही है या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। बिहार की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।